हेलो बच्चों, आज बेटा मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूं कि NDA 2 2024 में कैलकुलस का क्या रोल हो सकता है। बच्चों हर एक बात हम सीखेंगे, आप बच्चा इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। बच्चे आपको सबसे पहले मैं बता दूं कि हमारा YouTube course free of cost course चल रहा है अभ्यास 4.0, जिस जो बेटा आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरे बच्चों। जैसे कि आप देख पा रहे हैं Learn With Sumit YouTube channel पे जाकर के आप देख सकते हैं बेटा, मैथ की playlist भी बनी हुई है जिसमें 22 वीडियो बन चुकी है ऑलरेडी, यानी कि कई टॉपिक आपके कवर हो चुके हैं। अब जो आपके लिए कवर कराने जा रहे हैं बेटा वो कैलकुलस कवर कराने जा रहे हैं। तो कैलकुलस का वेटेज क्या है NDA 2 2024 में, वो बेटा इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं बच्चों। चलिए बेटा आते हैं बच्चों और जानेंगे कैलकुलस के बारे में कि क्या वेटेज है बच्चों। आ जाओ भाई मैदानी जंग में। आप देख पा रहे हैं बेटा कैलकुलस, जैसा कि बच्चे बच्चे जानता है कि कैलकुलस का रोल NDA 2 2024 में क्या हो सकता है। इसका वेटेज बेटा देखेंगे 25 क्वेश्चन से 40 क्वेश्चन कैलकुलस से ही बनता है एनडीए में मेरे बच्चों। इसका जो टोटल मार्क्स देखा जाएगा तो 62.5 टू 100 मार्क्स तक आपका कैलकुलस अकेला ही जा सकता है। यहां कौन कौन सी टॉपिक है उनको जरा एक बार डिटेल से देख लेते हैं बच्चों। पहला टॉपिक आपके लिए बच्चों लिमिट कॉन्टिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी रहेगा, जिसका वेटेज एनडीए में देखेंगे कितना है बेटा। इसका वेटेज है क्वेश्चन 4 टू 8 क्वेश्चन तक इस टॉपिक से बन सकते हैं, यानी कि आपका 10 टू 20 मार्क्स तक ये टॉपिक जा सकता है। 10 टू 20 एक सफिशिएंट स्कोर होता है मेरे बच्चे किसी भी चैप्टर के लिए। आ जाओ बेटा अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। अगला नेक्स्ट चैप्टर है बच्चों डेरिवेटिव। डेरिवेटिव से बच्चा बच्चा वाकिफ है कि यहां जो क्वेश्चन आएगा बेटा वो आपका 4 क्वेश्चन आता है इस टॉपिक से, यानी कि 10 मार्क्स का ये टॉपिक हो जाएगा बच्चों, 10 मार्क्स का ये टॉपिक। आगे बढ़ेंगे बेटा, थर्ड नंबर पे रहेगा एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव। आप बच्चा बच्चा जानता है कि इस टॉपिक से कितना क्वेश्चन बन रहा है पुत्र, इससे बनता है 4 टू 6 क्वेश्चन, 4 टू 6 क्वेश्चन इस टॉपिक से ही बनता है, यानी कि आपका 10 टू 15 मार्क्स तक ये टॉपिक चला जाता है दोस्तों। नेक्स्ट बढ़ेंगे फोर्थ टॉपिक पे, तो आप देखेंगे बेटा indefinite integration and definite integration दोनों को मिला दिया जाए बच्चों, तो क्योंकि आ, दोनों ही सेम टॉपिक है, अगर दोनों को एक साथ मिला दिया जाए तो इसमें आ, इससे देखेंगे बेटा एनडीए में क्या वेटेज आ जाएगा बेटा। इसका 6 टू 10 क्वेश्चन इसका एनडीए में बनता है और टोटल मार्क्स देखा जाए तो 15 टू 25 ये मार्क्स चला जाता है, राइट। नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे बच्चों। नेक्स्ट टॉपिक में आप देख पा रहे हैं डिफरेंशियल इक्वेशन, जिसके 5 क्वेश्चन परमानेंट हैं, ये आने ही आने हैं, यानी कि 12.5 मार्क्स का ये टॉपिक हो जाएगा बेटा। आगे बढ़ जाते हैं, लास्ट टॉपिक है आपका अंडर एरिया the curve, जिसका 2 एंड 4 क्वेश्चन बन जाता है और यानी कि 5 टू 10 मार्क्स का हो जाता है। यानी कि ओवरऑल देखा जाए मेरे बच्चों तो कैलकुलस, अकेला कैलकुलस आप क्वेश्चन 25 टू 40 बनेंगे, यानी कि 100 मार्क्स तक आप इस कैलकुलस के जरिए ही अपना स्कोर बना सकते हैं। तो मेरे बच्चों इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।